हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल पे एक बार फिर स्वागत है। आज बहुत बड़ी न्यूज़ है ITI के लिए, और यह न्यूज़ हमको कहाँ मिला है? डीजीटी की तरफ से, डायरेक्टर जनरल ऑफ ट्रेनिंग की तरफ से आया है। इसमें क्या कह रहा है, टू आ, किसको भेजा है? All state directors and union territory, सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए भेजा है। क्या कह रहा है, इसका सब्जेक्ट क्या है, उस पर हम बात करेंगे। ये ITI और first year के लिए बहुत बड़ी बात है, चाहे वो 2018 से 20 हो उनके first year में भी, चाहे 2019 से 21 हो उनके भी first year में, और चाहे 2020 से 22 हो उनके भी first year की बात है। तो यहाँ पे आप देखिए क्या कह रहा है, exemption to the computer based test CBT for trade theory. CBT किसके लिए? ट्रेड थ्योरी के लिए, workshop science and calculation WSC और employability skill for first year. यहाँ पे ध्यान दीजिए, for first year trainee of two year trade, जो दो वर्षीय कोर्स हैं उनके प्रथम वर्ष के लिए साफ साफ शब्दों में कहा है, for first year training of two year trade, जो दो वर्षीय ट्रेड हैं उनके first year स्टूडेंट के लिए बात किया है। और डीजीटी ने कहा है all state and union territory, सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश। तो यहाँ आप चलिए देखते हैं क्या कर रहा है। Trainee of first year trade 2020 से 21 session both CBT conventional examination practical and engineering drawing ED. Second year training of two year trade of 2019 से 21 session both CBT conventional exam practical and ED. First year training of two year trade 2020 से 22 session conventional examination practical and engineering drawing. यहाँ पर देखिए, कहने का मतलब जो स्टूडेंट जिनका सत्र है 2000 से 20 से 21 एक वर्षीय, या second year training of two year trade जो दो वर्षीय हैं उनके लिए, जिनका सत्र 2019 से 21 था, या तीनों के लिए बात आई है first year trainee of two year trade जो 2020 में एडमिशन लिए हैं, जिनका सत्र 2022 में पूरा होगा, उनके लिए भी क्या कहा है हम उस पर बात करेंगे।
कह रहा है exemption granted to all first year eligible trainee of two year trade of session 2020 से 22 if the trainee has passed the practical and ED examination of first year held in conventional mode recently, she या he will be declared passed for the first year. कह रहा है कि हम यहाँ से परमिशन देते हैं all year, all first year eligible trainee जो योग्य हैं दो वर्षीय ट्रेड में जिनका सेशन 2020 से 22 है। कब कह रहा है इफ, यदि पास है किसमें, प्रैक्टिकल और ड्राइंग में। साफ साफ कह रहा है प्रैक्टिकल और ड्राइंग में पास हैं तभी हम उनको पास करने का परमिशन देते हैं। साफ साफ कहा है, आ, if the trainee has passed practical and ED examination, अगर दोनों में पास हैं तो हम यहाँ से ग्रांटेड करते हैं first year के लिए। तो वो अब अगर वो प्रैक्टिकल और ड्राइंग का पेपर दे दिए हैं तो सेकेंड ईयर में जा सकते हैं। चलिए आगे क्या कह रहा है, स्टेट और union territory government should be ensure the second year class session 2020 से 2022 कॉमेंस, uh, फ्रॉम 3 जनवरी। जो उनके क्लास हैं 2020 से 22 वालों का, उनका क्लास कब से चलना चाहिए, 3 जनवरी से। किसके किसके लिए, स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी। तो हम इसको जनरली शब्द में कह सकते हैं ऑल इंडिया, कि अब उनकी क्लासेस चलेंगी जो सेकेंड ईयर की है तीन, 3 जनवरी से। अब फिर कह रहा है since such first year trainee are being exempted for the examination of for the subject TT trade theory, workshop science and calculation और employability skill, this also affect the first year student of earlier subject session 2018 से 20 एंड 2019 से 21 who are awaiting their supplementary examination to be held, जिनका रुका है back paper, hence this training would be also declared pass, उनको भी पास कर दिया जा रहा है on the marks option by them in the practical और ईडी। यहाँ पे आप लोग एक चीज़ समझिए, अपने दिमाग से निकाल दीजिए, केवल हम उसी की बात करेंगे जिनका 2018 और 20 में एडमिशन था, 2018 में एडमिशन था, 2019 में। अगर उनके first year में कहीं भी बैक लगा है तो उसको भी पास किया जाएगा। किसको बेस मानकर, प्रैक्टिकल और इंजीनियरिंग ड्राइंग को बेस मानकर हम उसको भी पास कर दे रहे हैं। ये डीजीटी कह रहा है। और यहाँ पे एक शब्द और कहा है, National marks for the subject, इसमें भी trade theory workshop collection employability school में पास कर दिया जा रहा है। तो यह बहुत बड़ी खुशखबरी है। देखिए, इसके पीछे हम जेन्युइन दो रीजन को भी मान सकते हैं, चाहे हम मान लें corona को देखते हुए या यूपी में चुनाव की व्यवस्था को देखते हुए, इस दोनों कंडीशन को हम देखते हैं, हो सके सरकार इस तरह निर्णय लिया है। ये 2019 के लिए भी बहुत बड़ी बात है। काफ़ी बच्चे 2019 के मार्कशीट में हम देखे थे, काफ़ी बच्चों का बैक लगा था ये सीबीटी के वजह से। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। और 2020 वाले भी बच्चे पास हो चुके हैं, अब वो 2022 की तैयारी करें सेकेंड ईयर के लिए। यह बहुत बड़ी खुशखबरी है first year के बच्चों के लिए। आप लेकिन यहाँ पे थोड़ा ध्यान दें, 2020-22 वाले और उनमें आप सीबीटी एग्ज़ाम से गुजरे नहीं हैं, तो यहाँ पे थोड़ा वो अपना कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है सीबीटी पे फोकस कर ले, क्योंकि यह सेकेंड ईयर में ऐसी कोई संभावना है नहीं, ऐसी कोई संभावना नहीं जिससे वो बैक से बचे और रिजल्ट उनका क्लियर आए। और यह काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल पर लाइक का बटन दबाना ना भूलें, और हम इसी तरह आपको न्यूज़ प्रोवाइड कराते रहेंगे जो भी आता है और भी न्यूज़। हाँ, कहीं दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करिए।